Follow us for all medical updates, latest news, exam guide regarding MDCAT, MBBS, FCPS, JCAT, PLAB and USMLE. Assalm-u-Alaikum and welcome to my channel.
आज की वीडियो में शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी का एडमिशन प्रोसीजर डिटेल से डिस्कस करेंगे। MDCAT रिजल्ट के बाद स्टूडेंट्स इस वेट में थे कि एडमिटिंग यूनिवर्सिटी की तरफ से कब गवर्नमेंट सेक्टर्स के एडमिशन ओपन किए जाएंगे। पहले KPK की तरफ से एडमिशन ओपन हो चुके हैं और इस बारे में हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं और इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब फाइनली शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी ने भी एडमिशन्स का शेड्यूल इशू कर दिया है। ये सेंट्रलाइज्ड एडमिशन होंगे, मतलब सब कॉलेजेस के लिए एक ही दफ़ा अप्लाई करना होगा। शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी के अंडर दो मेडिकल कॉलेजेस शामिल हैं। Number one federal medical college Islamabad, number two Sheikh Khalifa bin Zayed college Lahore. इसके अलावा एक डेंटल कॉलेज शामिल है, स्कूल ऑफ डेंटिस्ट्री इस्लामाबाद। इन कॉलेजेस में पाकिस्तान भर के तमाम प्रोविंसेस की सीट्स होती हैं। अब हम सीट डिस्ट्रीब्यूशन डिस्कस कर लेते हैं। फेडरल मेडिकल कॉलेज की टोटल हंड्रेड सीट्स हैं, जिनमें ओपन मेरिट की सिक्स हैं, इस्लामाबाद की टेन हैं, पंजाब की थर्टी एट हैं, सिंध रूरल की नाइन है, सिंध अर्बन की सिक्स हैं, खैबर पख्तूनख्वा की नाइन है, बलोचिस्तान की फाइव है, गिलगित बल्तिस्तान की टू हैं, फाटा की भी टू हैं, आज़ाद जम्मू कश्मीर की भी टू हैं, फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉय की नाइन है और डिसेबल्ड कोटा की टू सीट्स हैं। शेख खलीफा बिन ज़ैद की भी हंड्रेड सीट्स हैं, जिनमें ओपन मेरिट की सिक्स हैं, पंजाब की थर्टी एट हैं, सिंध रूरल की नाइन है, सिंध अर्बन की सिक्स हैं, खैबर पख्तूनख्वा की नाइन है, बलोचिस्तान की फाइव हैं, गिलगित बल्तिस्तान की टू हैं, फाटा की भी टू हैं, आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर की टू हैं, फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉय की नाइन हैं, फॉरेन सीट्स टेन हैं और डिसेबल्ड कोटा की टू सीट्स हैं। स्कूल ऑफ डेंटिस्ट्री इस्लामाबाद की फिफ्टी सीट्स हैं, जिनमें ओपन मेरिट की थ्री हैं, इस्लामाबाद की फाइव हैं, पंजाब की नाइनटीन हैं, सिंध रूरल की फोर हैं, सिंध अर्बन की थ्री हैं, खैबर पख्तूनख्वा की फोर हैं, बलोचिस्तान की थ्री हैं, गिलगित बल्तिस्तान की वन है, फाटा की भी वन है, आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर की भी वन है, फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉय की फाइव हैं और डिसेबल्ड कोटा की वन सीट है। नेक्स्ट eligibility criteria डिस्कस कर लेते हैं। इसके लिए कंडीशन है कि आपके एफएससी में मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और mbbs के लिए MDCAT की पासिंग परसेंटेज फिफ्टी फाइव परसेंट है और bds के लिए फोर्टी फाइव परसेंट है। वो कैंडिडेट्स जिन्होंने टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के MDCAT की बेस पर अप्लाई करना है तो उनके मिनिमम सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स होने चाहिए। और अगर Merit Formula की बात की जाए तो इसमें MDCAT fifty percent, F S C forty percent और मैट्रिक टेन परसेंट शामिल है। अब एडमिशन प्रोसीजर डिस्कस कर लेते हैं। तो ये बात नोट कर लें कि सारा प्रोसेस ऑनलाइन होगा, आपको डॉक्यूमेंट्स की हार्ड कॉपी यूनिवर्सिटी को भेजने की ज़रूरत नहीं है।
आपने गूगल पर जाना है और वहाँ पे W W dot S Z A M B U dot E D U dot P K search करना है तो आपके सामने मेन पेज ओपन होगा। टॉप पर admissions in public sector medical and dental college show हो रहा होगा, उस पर क्लिक करना है तो आपके पास एडमिशन ऑनलाइन अप्लाई का पोर्टल खुल जाएगा। यहाँ आप अपना अकाउंट बनाएंगे। इसके लिए आप अपना C N I C use करेंगे, ईमेल आईडी और पासवर्ड के थ्रू आप इसके लिए लॉग इन कर सकेंगे। उसके बाद ये सारे स्टेप्स फॉलो करेंगे। Number one, personal information put करेंगे। नंबर टू, MDCAT की इंफॉर्मेशन पुट करेंगे। नंबर थ्री, एकेडमिक इंफॉर्मेशन पुट करेंगे। नंबर फोर, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे। नंबर फाइव, MBBS और BDS के लिए सेपरेट अप्लाई करेंगे। नंबर सिक्स, फ्री चालान जनरेट करेंगे और करीबी किसी भी HBL ब्रांच में सबमिट कराएंगे। दोनों प्रोग्राम्स की फ़ीस सेपरेट होगी, थ्री थाउजेंड MBBS के लिए और थ्री थाउजेंड BDS के लिए। अगर आपने कोटा पर अप्लाई करना है तो आपको एडिशनल डॉक्यूमेंट्स भी अप्लाई करने होंगे। अब डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट देख लेते हैं। तो इसके लिए नंबर वन, आपके पास पासपोर्ट साइज़ की फोटोग्राफ विद ब्लू बैकग्राउंड होना चाहिए। Number two, valid C N I C. Number three, matric certificate. Number four, F S C certificate. Number five, domicile certificate. Number six, हिफ्ज़ Quran certificate. Number seven, MDCAT result certificate and number eight, paid fee challan होना चाहिए। अगर स्टूडेंट्स फॉरेन कैटेगरी पर अप्लाई करना चाहते हैं तो इनमें जस्ट वो स्टूडेंट्स कर सकते हैं जो पाकिस्तानी नहीं है। इस कैटेगरी में पाकिस्तानी स्टूडेंट्स जो फॉरेन रहते हैं वो अप्लाई नहीं कर सकते। नेक्स्ट कोटा सीट्स की बात करें तो इसमें दो कैटेगरीज होती हैं, एक डिसेबल्ड स्टूडेंट्स, दूसरा फेडरल के मुलाजमीन के बच्चों के लिए सीट्स होती हैं। अगर आप डिसेबल्ड कैटेगरी पर अप्लाई करना चाहते हैं तो डिसेबल्ड सर्टिफिकेट होना चाहिए। दूसरी कैटेगरी के लिए आपके पास मदर या फादर का एम्प्लॉयमेंट फॉर्म होना चाहिए। लास्ट पर इंस्ट्रक्शन डिस्कस कर लेते हैं। तो सारा प्रोसेस ऑनलाइन होगा, TCS नहीं कर सकते, डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट होने चाहिए वरना फ़ी रिफंड नहीं होगी। हाफ़िज़ कुरान स्टूडेंट्स को टेस्ट देना पड़ेगा। अगर एप्लीकेशन में कुछ मिसिंग होगा तो आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगी। डॉक्यूमेंट्स आप JPEG या JPG या PNG फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट उन्होंने बताया है कि आप जस्ट गिवन शेड्यूल के अंदर ही अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप कोई फेक डॉक्यूमेंट सबमिट कराएंगे तो आप फिर पूरे पाकिस्तान में मेडिकल एडमिशन के लिए रिजेक्ट हो जाएंगे और शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी और पाकिस्तान के किसी भी कॉलेज के लिए अप्लाई नहीं कर सकेंगे। नेक्स्ट एडमिशन शेड्यूल डिस्कस कर लेते हैं। Registration of online application start date two December 2022 है। Last date for submission of online application 15 दिसंबर है। हिफ्ज़ कुरान टेस्ट 19 दिसंबर है। हिफ्ज़ कुरान टेस्ट खैबर पख्तूनख्वा बलोचिस्तान में 20 दिसंबर है। Medical board of students having different abilities 21 December. Display of provisional merit list 22 December. Submission of objections and queries 23 और 24 दिसंबर है। I hope so आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा, लेकिन अगर फिर भी कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching this video and please subscribe the channel for more medical updates.